नमस्कार, मैं हूँ Aunindyo Chakravarty और आप देख रहे हैं Economy ka hisab kitab. इस साल यानी 2020-21 का बजट आ चुका है। आजकल मोदी सरकार इसको बही खाता कहती है। इस बही खाते में आपके लिए क्या है? ठेंगा। कुछ भी नहीं है, बिल्कुल कुछ भी नहीं है। ये मैं ऐसे ही नहीं कह रहा हूं, इसका पूरा हिसाब लगाकर बताता हूं आपको आज के इस एपिसोड में। सबसे पहले बात करते हैं जो लोग इनकम टैक्स देते हैं उनकी। पिछले साल इलेक्शन से पहले आपको याद होगा पीयूष गोयल जी ने कहा था साढ़े नौ लाख रुपए तक जिनकी आय है वो ठीक से बचत और निवेश करे तो उनको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। वो कैसे? इसका कारण है सरकार इनकम टैक्स पर कई सारे छूट देती है। जैसे सबसे पहले है स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार रुपये जो आपके टैक्सेबल इनकम से हटा दिया जाता है और उसी के बाद आपका टैक्स कैलकुलेट होता है। वो इसलिए कि ये माना जाता है कि ये पचास हज़ार रुपये साल में आपकी आय नहीं है, ये आपका खर्चा है, नौकरी या काम करने का खर्चा। जैसे आप ऑफिस जाने के लिए बस लेते हैं, ऑटो लेते हैं या गाड़ी से जाते हैं, उसका खर्च है। कई लोगों को यूनिफॉर्म पहनना पड़ता है, या आप देखिए कि जो आप घर में पहनते हैं या बाहर जाने के लिए जो कपड़े पहनते हैं वो आप ऑफिस में नहीं पहन सकते, तो ऑफिस के फॉर्मल कपड़ों का भी खर्चा है। या जैसे मुझे कई न्यूज़ साइट का सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है या किताबें खरीदनी पड़ती है सिर्फ मेरे काम के लिए, उसी तरह आपको भी अपने स्किल को अपडेट करने के लिए खर्चा उठाना पड़ता है। तो ये सारे जो खर्चे हैं उनको मिलाकर एक स्टैंडर्ड खर्चा मान लिया गया है जो कि इस वक्त पचास हज़ार रुपये है और इसको आपके आय में जोड़ा नहीं जाता है। कई और छूट है, जैसे कि हाउस रेंट अलाउंस पर छूट है। अगर आप अपने खुद के घर में रहते हैं तो जो होम लोन पर ब्याज दे रहे हैं आप उस पर छूट मिलता है। सरकार ने कुछ बचत के स्कीम भी बता रखे हैं जिसमें अगर आप पैसे डालें तो उसमें से डेढ़ लाख रुपए तक आपके आय से हटा दिया जाता है और उसी के बाद टैक्स जोड़ा जाता है। ऐसे सौ अलग-अलग छूट है जिसका फायदा उठाकर आप अपना आयकर कम कर सकते हैं। निर्मला सीतारमन जी कहते हैं कि ये सब छूट लेना बड़ा झंझट का काम है, इसलिए मैं पूरे सिस्टम को आसान और सरल बना रही हूँ और साथ में टैक्स रेट भी कम कर रही हूँ। तो अब बजट में जो नया सिस्टम आया है उसमें 15 लाख तक के आय वाले लोगों का टैक्स रेट 5 से 10 प्रतिशत कम हो गया है। लेकिन वो तभी अगर आप कोई भी छूट न ले रहे हो, मतलब अगर आप कोई बचत नहीं करते हो, ना आपके पास होम लोन हो, आप किराए के मकान में भी नहीं रहते हो, आपने मेडिकल या लाइफ इंश्योरेंस भी नहीं ले रखा है, तभी आपको थोड़ा बहुत फ़ायदा होगा। नहीं तो नए सिस्टम में आपके लिए ठेंगा।
ये तो हुई टैक्स की बातें। सवाल यह है, क्या मोदी सरकार ने इस बजट में आर्थिक मंदी का कोई मार निकाला है या नहीं? चार चीजें हैं। नंबर एक, नौकरियाँ नहीं है। नंबर दो, लोगों के हाथ में पैसे नहीं है। नंबर तीन, पैसे नहीं है तो लोग चीजें नहीं खरीद रहे हैं, यानी मार्केट में मांग नहीं है। और नंबर चार, चीजें बिक नहीं रही हैं इसलिए कॉर्पोरेट निवेश नहीं कर रहे हैं। ज्यादातर अर्थशास्त्रियों का कहना था सरकार को लोगों के हाथों में पैसा पहुंचाना पड़ेगा और निवेश बढ़ाकर नौकरियाँ देनी पड़ेगी। इसका मतलब है सरकार को खर्च बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन क्या नए बजट में इकोनॉमी को किक स्टार्ट करने के लिए सरकार खर्चा बढ़ा रही है? जी नहीं। लेकिन इसका हिसाब लगाने से पहले आपको एक बात याद दिला दूँ कि बजट या बही खाते का साल एक जनवरी से शुरू नहीं होता है, वो एक अप्रैल से शुरू होता है। इसलिए जब भी हम बजट की बात करते हैं तो एक अप्रैल से अगले साल के इकतीस मार्च तक की बात की जाती है। 2018-19 में सरकार ने लगभग 23 लाख करोड़ रुपए खर्च कर, किए थे और 2019-20 में प्लान था लगभग 28 लाख करोड़ रुपए खर्च करने का, यानी 20 प्रतिशत ज्यादा। लेकिन मोदी सरकार ने किया क्या? 28 लाख की जगह सिर्फ 27 लाख करोड़ खर्च किए, यानी 20 प्रतिशत बढ़ाने की जगह सिर्फ 17 प्रतिशत ज्यादा खर्च किया। वो ऐसे वक्त जब सभी अर्थशास्त्री कह रहे थे कि खर्चा 20 प्रतिशत से भी ज्यादा बढ़ाने की जरूरत थी। अगले साल 2020-21 में सरकार अपना खर्च इतना भी नहीं बढ़ा रही है। प्लान है लगभग 30 लाख करोड़ खर्च करने की, यानी सिर्फ 13 प्रतिशत ज्यादा। इससे निवेश और मांग पर क्या असर पड़ेगा? जी हाँ, ठेंगा। निर्मला जी ने अपने भाषण में कहा इस बार किसान के लिए ज्यादा पैसा दिया जा रहा है। कृषि और ग्रामीण विकास पर इस बजट में लगभग 3 लाख करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। आपको अगर ये बहुत ज़्यादा लग रहा है तो याद रखिए कि पिछले बजट में यानी 2019-20 में दो लाख बानवे हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने का प्लान था मोदी सरकार का, यानी कुल बढ़त कितना हुआ? सिर्फ ढाई प्रतिशत। मतलब अगर 200 रुपए पिछले साल खर्च करने का प्लान था तो इस साल उसको बढ़ाकर 205 रुपए किया जा रहा है। लेकिन अगर हम 4 प्रतिशत का महँगाई दर ले लें तो इसका मतलब है इस साल जो 200 रुपए में मिल रहा है बिल्कुल उसी के लिए अगले साल 4 प्रतिशत ज़्यादा देना पड़ेगा, यानी 200 के जगह 208 रुपए देने पड़ेंगे। लेकिन मोदी सरकार खर्च कितना बढ़ा रही है? 205 रुपए का होगा। इसका मतलब अगले बजट में कृषि और ग्रामीण विकास पर थोड़ा ज़्यादा पैसा लगाया भी अगर गया है वो महँगाई दर से कम होगा, यानी उस पैसे से इस साल जितना खरीदा जा सकता था अगले साल उससे कम चीज़ें खरीदे जा सकेंगे, यानी किसानों पर असल खर्च कम हुआ है, बढ़ा नहीं है। अगर आप जीडीपी की तुलना में भी देख लें तो 2019-20 में कृषि और ग्रामीण विकास पर जीडीपी का 1.4 प्रतिशत खर्च करने का प्लान था। अगले साल वो घटकर 1.3 प्रतिशत हो जाएगा।
अब बात करते हैं हेल्थ यानी स्वास्थ्य की। मोदी सरकार का दावा है कि हेल्थ पर उनका बहुत बड़ा फोकस है। इस पर सरकार ने पिछले साल लगभग पैंसठ हजार करोड़ रुपए खर्च करने का प्लान बनाया था और अगले साल का प्लान है इसको बढ़ाकर लगभग साढ़े सड़सठ हजार करोड़ खर्च करने का। ये सिर्फ तीन दशमलव आठ प्रतिशत का इजाफा है, यानी ये भी महंगाई दर से कम बढ़ेगा। जीडीपी से तुलना करके देख लेते हैं, 2019-20 में जीडीपी की तुलना में शून्य दशमलव तीन एक प्रतिशत खर्च हेल्थ पर किया गया। अगले साल के बजट में ये बढ़ेगा नहीं, घट जाएगा, शून्य दशमलव तीन एक प्रतिशत शून्य दशमलव तीन पर उतर आएगा। यानी अगर 2019-20 में जीडीपी एक लाख रुपए था तो उसमें से 312 रुपए हेल्थ पर खर्च हुआ, तो अगले साल वो घटकर 300 रुपए हो जाएगा। इसी तरह अगर हम शिक्षा ले लें तो 2019-20 में जीडीपी की तुलना में शून्य दशमलव चार छः प्रतिशत से गिरकर अगले साल खर्च शून्य दशमलव चार चार प्रतिशत पर उतर आएगा। मतलब अगर जीडीपी एक लाख रुपए होता तो इस साल एजुकेशन यानी शिक्षा पर खर्च हुआ चार सौ चौंसठ रुपए, अगले साल वो गिरकर हो जाएगा एक लाख में चार सौ इकतालीस रुपए। तो एजुकेशन और हेल्थ में भी सरकार ने आम आदमी को क्या दिया? बिल्कुल सही अनुमान लगाया आपने, ठेंगा। आप इस बजट को किसी भी पैमाने पर देख लीजिए तो ना इसमें नौकरी बढ़ाने का कोई प्लान है, ना मांग बढ़ाने का, ना ही निवेश बढ़ाने का कोई प्लान है। सिर्फ एक खतरनाक प्लान जरूर दिख रहा है और वो है एलआईसी को धीरे-धीरे प्राइवेट सेक्टर के हाथ में बेचने का। मतलब पब्लिक के लिए कुछ नहीं बल्कि पब्लिक की संपत्ति को बेचने का महाप्लान है।